आप लोगों को के केस्ट्रों क्लाश में स्वागाते इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें और बेल अब को बटन दबादे आज आपको परतिलेखें संख्या 31 और 32 लिखाएंगे असिक स्पीड में और इसका कड़ाब बढ़ है उसका अस्टाउक लिखके अपलोड कर दिये हैं रेडी लास्ट रेडी अस्टार्ट महोदै सूर्ज से प्राप्त होने बाली उर्जा बिज्ञान का विशाय है प्रन्तु आज उर्जा संसाधनों का जो संकत हमारे सामने उपस्थित है उसको देखते हुए हमारी आसाएं सूर्ज और उससे मिलने बाली उर्जा का उर्जा पर तिकी हैं यह विशे समान हितका है और उसमें हमारी समान अभिरूची भी देख परती है अता इस पाठ में सौर्जा की संकल्पना और उसकी उप्योगता पर असफूट विचार अर्ध तकनी की भासा में यहां प्रस्तूत हैं उर्जा संसार के प्रानियों के जिवित रहने और दैनिक कार्जों के लिए परम आवस्यक है पेर पाउधे सुर्ज से उर्जा गरहन करते हैं सुर्ज से प्राप्त होने वाली उर्जा को ही सौर उर्जा कहते हैं समस्त स्रोतों से उर्जा प्राप्त करते हैं उर्जा के बिना ना तो जीवन संभव है और नहीं कोई कार्ज हो सकता है इससे लिए मानव प्राचिन युग से लेकर आज तक उर्जा प्राप्ति के लिए अनेक श्रोतों और परक्रियाओं को खोजता रहा है उर्जा जिन साधनों से प्राप्त होती रही है उन्हें हम उर्जा प्राप्ति के परामप्रिक श्रोत कहते हैं श्रोत हैं लकडे, कोईला, पैट्रोल, मिट्टी कातेल आधी इनसे हम उर्जा प्राप्त करते हैं वायू और जल को भी उर्जा के श्रोत के रूप में परियोग किया जाता रहा है आधूनिक यूग में बिज्ञान ने उर्जा के और नए श्रोत निकाले हैं इन्हें आजकल गैर प्रामप्रिक श्रोत कहा जाता है आज उर्जा के अनेक रूप हमें ग्यात हैं इन्धन वाली उर्जा पवन उर्जा जल उर्जा जिवासमी उर्जा का जमीन के नीचे पथर आए इन्धन बाली उर्जा गैश उर्जा परमानु उर्जा तापिय उर्जा भुतापिय उर्जा ज्वार उर्जा आधी प्राम्प्रिक शुर्वतों से निकलने वाली उर्जा के कमी के कारण गैर प्राम्प्रिक शुर्वतों की खोज का काम आज बड़ी तेजी से किया जा रहा है भारत दुनिया का पहला देश है जिसने सन 1950 से ही सौर उर्जा का परियोग अरंब किया सन 1973 में जब पेट्रोल मिट्टी के तेल आदी प्रदार्थों का संकट अनेक देशों से अनुभव किया तब बैग्यानकों ने ब्यावहारिक अस्तर पर सौर्ज को उर्जा के परमुक स्रोत में सुविकार किया भारत सरकार के गैर परंपरिक उर्जा स्रोत बिभाग ने एक ब्यापक काजक्रम बनाया है वहराज्यों के उर्जा बिभागों की सहायता से इन काजक्रमों और सादनों को अधिक से अधिक लोकपिरिये बनाने का परियास कह रहा है उर्जा काजक्रमों के अंतरगत गैर प्रांपरिक उर्जा स्रोतों के निर्मान और उनके रख रखाव और परचार आदिप पर बल दिया जाता है इनके अनुसंधान तथा अभिकास के लिए उच्तम तक्निकी ग्यान तथा परचिशन को बढ़ावा दिया जाता है शौर उर्जा हमारे अनेक कार्जों में उप्योगी सीध हो सकती है शौर उर्जा से बिजली भी पैदा की जाती है जिससे घरों में और सडकों पर परकास होता है शौर उर्जा से सोलर कूकर, सोलर हीटर, सोलर ड्रायर, सोलर रेफ्रिजरेटर इत्यादि का विकास राष्टिरिय भावत की पर्युक्सलाओं में हो रहा है सोलर कूकर संदूक के अकार का होता है जो धूप बाले दिनों में दो घंटे में दाल चावल आदी पका सकता है महोदय मांस मसली आदी को भी इससे पकाया जा सकता है सोलर हीटर सावजनिक अस्थानों जैसे अस्पताल होटल करखाने आदी में पानी गरम करने के लिए काम में लाये जाते हैं सोलर ड्रायर की सहायता से अनाज, तंबाको, नारियल, इमार्ती, लकडियां, आदी को सुखाया जाता है अब तो ऐसे सौर सन्यंत्रों का विकास किया जा रहा है जिन से समुद्र जल के खारेपन को दूर किया जा सकता है और सौर उर्जा से हमारे दूर्द राज के गाउं भी आवपरकास से जगमगा उठेंगे और गाउं भी सहरों की तरह सभी आधोनिक साधनों से संपन हो जाएंगे हम भारत वासी सवहाग सालनी हैं की हमारे देश में सौर उर्जा बारहों महीने सुलब है हमें चाहिए की हम सौर उर्जा का भरपूर लाव उठाएं इस से ना केवल परंप्रिक उर्जा की बज़त होगी पेट्रोल डीजल मिट्टी का तेल आधी के लिए विदेशों का मुह नहीं ताकना पड़ेगा बलकि विदेशी मुद्रा में भी जादा बचत हो सकेगी निशंदेह सौर उर्जा की क्रांती से समान व्यक्ती को लाव मिलेगा और देश चहुमुखी विकास का स्वपन साकार कर सकेगा चुनाव के पहले की स्थिती से देश गुजर रहा है देश का लाखों करोडों का खर्च चुनाव पर किरिया पर होता है अतिरिक्त इसके चुनाव परत्यासे भी लाखों करोडों का खर्च करते हैं जन जन तक पहुचने के लिए जन नेता बनने के लिए असिशित जनता भीर देखती है दिखाबा देखती है परदर्शन देखती है फिर कुछ सोटे मोटे लालच भी काम करते हैं और जनता गुमराह हो जाती है ऐसे श्थिती में चुने गए परत्यासियों से भला क्या देश का हित हो सकता है शिशित बुद्धि जिवियों ब्यक्ती चुनाव परकिरिया से चुनाव परिनामों से हतास होकर परकिरिया से ही अपने को दूर रखने का उपक्रम करते हैं या करने को मजबूर हो जाते हैं लंबी खड़ी कतारों में अपना समय नहीं लगाना चाहते पैराचेंड लोकसभा बिधान सभा पंचायत सभी चुनाव यदी एक ही समय कराए जाएं तो बहुत संभव है लोगों में रूची बने समय का ब्याय रुके आर्थी खर्च भार जो देश को बारवार करना पड़ता है वह बच सकता है क्या ऐसा कुछ सोचा नहीं जा सकता परत्यासी बनने के लिए भी कुछ मान दंड निर्धारित होने चाहिए उनको सिक्षित होना चाहिए और चुने जाने वाले चुने जाने के बाद उनके लिए एक आचा सनहिता होनी चाहिए उनके खर्च एवं संपदा पर एक परतिवंध होना चाहिए एक गनेश नातमक दिश्टी होनी चाहिए समाज का हित चाहने वाले ऐसे चुनिंडा लोगों का जीवन महात्मा गांधी की तरह सरल स्वक्ष एवं सादगी वाला होना चाहिए यदि ऐसा होनी लगा तो व्यापारिक भावना से आने वाले परतियासी स्वेम हट जाएंगे अच्छे चुनिंदा व्यक्ति ही देश को सही दिशा दे सकते हैं देश का हित कर सकते हैं बहुजन संप्रेशन के माध्यमों के अभिनव विकास तथा राष्टिरिये चेतना का अंतराष्टिरिये जीवन से संबंध बढ़ा है जिसके कारण मनुष्ट की समाजिक और आर्थिक समस्याएं भी जटिल होती गई हैं बैज्यानिक और तक्निकी विकास भी निरंतर उधर्व मुखी हो रहा है समाप्त इसको दो तीन वाल लिखें उसके बाद सव का स्पीड वाले डिक्टेशन भी लिखें आपका स्पीड आउटोमेटिक बर जाएगा धन्यवाद